Hello guys, how are you? I hope आप सभी ठीक हैं, स्वस्थ हैं और तंदुरुस्त भी हैं। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था water softener के ऊपर में। उस वीडियो को आप लोगों ने ढेर सारा प्यार दिया है और बहुत सारे कमेंट आप लोगों ने किए हैं। तो उसी के चलते मैं सोचा कि water softener के ऊपर में एक थोड़ा सा इलेबोरेटेड वीडियो बना देना चाहिए। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख लीजिए। अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लेते हैं तो water softener के रिगार्डिंग आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस का आंसर इस एक वीडियो में आपको मिल जाएगा। नमस्कार, मैं हूं देव, फिर से आप लोगों को एक बार स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube channel the Dev reviews में। Let us straight dive into the subject. मैं सबसे पहले आप लोगों को बताना चाहूँगा कि water softener कितने टाइप्स के होते हैं और उनका सब टाइप्स क्या है। सबसे पहला जो टाइप होता है उसको बोलते हैं point of use. Point of use के मतलब कुछ कुछ सॉफ्टनर्स होते हैं जो कि शावर में लगते हैं, टैप में लगते हैं, मतलब जहाँ पे आपको ज़रूरत है वहीं पे आप एक छोटा सा softner लगाते हैं, उसको बोलते हैं point of use softener. Point of use softener जो होते हैं, जैसा कि मान लीजिए टैप में लगने वाला, शावर में लगने वाला, इसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि इसका कार्ट्रिज शायद मिलता नहीं होगा बाज़ार में, तो आपको हर बार वो प्रोडक्ट खरीदना होगा और फिर से आपको उसको फिटिंग करना होगा, तो आपको एक रेकरिंग कॉस्ट उसके लिए बेयर करना होगा। मैंने जो पिछला वीडियो बनाया था उसमें मैं आप लोगों को इस water softener के बारे में बताया था। ये एक नॉर्मल water softener है। इसका काम करने का तरीका ये है कि यहाँ पे एक मैग्नेटिक softner दिया हुआ है जो कि आयन को चेंज करते हैं, कैल्शियम और मैग्नीशियम का, और वाटर को सॉफ्ट बनाते हैं। इसी का एक दूसरा और वर्जन होता है जिसको कि इको क्रिस्टल CPR कहते हैं, जिसमें सारा चीज़ सेम होता है, सिर्फ ये अंदर का कार्ट्रिज जो है वो डिफरेंट होता है। वो कार्ट्रिज मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये जो कार्ट्रिज है इसका नीचे में मतलब 50% पीपी फिल्टर दिया हुआ है, और ये जो आप देख रहे हैं ऊपर का पोर्शन जिसमें कि येलो रिंग टाइप का है और बीच में एक वाइट बॉडी है, इस वाइट बॉडी के अंदर में resin दिया हुआ है। तो पहले जो मैं आपको प्रोडक्ट दिखाया उससे बेटर ये प्रोडक्ट होता है CPR। मैंने जो इको क्रिस्टल के बारे में बताया उसका मेंटेनेंस कंपैरेटिवली कम होगा, इसलिए कि उसका कार्ट्रिज मार्केट में अवेलेबल है और आप उस कार्ट्रिज को चेंज करके उसको दोबारा से फिर से यूज़ में ले सकते हैं। अब मुद्दे की बात यह है कि वाटर प्यूरिफिकेशन या वाटर ट्रीटमेंट में तीन पैरामीटर्स होते हैं। एक होता है टीडीएस मतलब टोटल डिसॉल्व सॉलिड्स, दूसरा होता है हार्डनेस और तीसरा होता है पीएच।
अब आपको कोई भी water softener लगाने से पहले आपका यहाँ पानी में हार्डनेस कितना है उसको जानना पड़ेगा। उसको जानने के बाद ही आप सिलेक्ट कर पाएंगे कि आपके यहाँ के लिए कौन सा softner सूटेबल है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर साइंटिफिक बात किया जाए तो resin बेस्ड softner जो होते हैं वही बेस्ट होते हैं और वो रिलायबल होते हैं, उसको ही आप यूज़ कीजिए अगर आपके यहाँ का पानी का हार्डनेस लेवल ज़्यादा है। चलिए थोड़ा resin बेस्ड water softener के बारे में बात कर लेते हैं। Resin बेस्ड water softener भी दो तरह का होता है। एक वो टाइप होता है जिसको कि आपको मैनुअली रिचार्ज करना पड़ता है, मतलब resin जो उसमें रहता है उसका एक लाइफ होता है। Resin का काम ये होता है सोडियम और कैल्शियम जो आपका पानी में है उसको वो बाइंड कर लेता है और नेचुरली वाटर सॉफ्ट हो जाता है। तो resin का जो लाइफ होता है उसको बढ़ाने के लिए आपको एक पीरियड के बाद या फिर एक अमाउंट ऑफ वाटर ले लेने के बाद में आपको कॉमन सॉल्ट या रॉक सॉल्ट से उस resin को रिचार्ज करना पड़ता है, फिर वो नए की तरह काम करना चालू कर देता है। तो इस टाइप को हम लोग बोल लेते हैं manual resin based water softener. अब आगे बढ़ते हैं। Resin बेस्ड water softener में ऑटोमेटिक softner भी मार्केट में अवेलेबल है। उस ऑटोमेटिक water softener में आपको कुछ नहीं करना पड़ता है, वो ऑटोमेटिक softner ऑटोमेटिक रीजनरेट हो जाते हैं, इसी के लिए इसका नाम है ऑटोमेटिक water softener. अब ब्रांडेड कंपनीज की बात अगर मैं करूं तो मैं दो कंपनी का नाम लेना चाहूँगा। एक है ज़ीरो बी, जो कि आयन एक्सचेंज कंपनी का ब्रांड है। ये काफ़ी पुराना कंपनी है, शायद हंड्रेड ईयर्स ओल्ड कंपनी है, लेकिन इसका सर्विस को लेकर के मैं सेटिस्फाइड नहीं हूँ, क्योंकि मेरे पास जो रिपोर्ट है इंडिया का हर कोने में इनका सर्विस उतना अच्छा नहीं है। और दूसरा कंपनी का मैं नाम लेना चाहूँगा वो है केंट। केंट का सर्विस ऑल इंडिया बेसिस में बहुत ही अच्छा है, तो इनका प्रोडक्ट आप ले सकते हैं। चलिए थोड़ा मॉडल्स की बात कर लेते हैं। केंट का मैनुअल softner दो टाइप का होता है, दो मॉडल है, दो कैपेसिटी है। सबसे पहला मॉडल होता है ये, जो कि Bathroom में यूज़ होता है, इसको बोलते हैं Kent Bathroom Water Softener. और दूसरा जो मॉडल होता है वो सिर्फ और सिर्फ वॉशिंग मशीन के लिए यूज़ होता है। ये आप मेरे साइड में देख सकते हैं, ये सिर्फ वॉशिंग मशीन के लिए है। और अभी जो आप पिक्चर यहाँ मेरे साइड में देख रहे हैं, ये है केंट का ऑटोमेटिक water softener. अगर ज़ीरो बी का बात कर लें तो ज़ीरो बी का पॉइंट ऑफ यूज़ softner ये है।
और इनका ऑटोमेटिक जो softner होता है वो देखने में कुछ इस तरीके का होता है। अब एक प्रोडक्ट परचेज करने के बाद में आपका नेक्स्ट रिक्वायरमेंट होता है प्रोडक्ट का इंस्टॉलेशन। जहाँ तक केंट की बात है तो केंट का कोई सा भी आप मॉडल खरीद लीजिए water softener का, तो आपको इंस्टॉलेशन में कोई दिक्कत नहीं आएगा। आपको केंट का कस्टमर केयर में एक कॉल लॉग करवाना है, जिसका नंबर मैं नीचे यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ। और मैं पहले ही बता चुका हूँ कि ज़ीरो बी का सर्विस के बारे में मुझे उतना भरोसा नहीं है। अगर ज़ीरो बी का water softener आप खरीदते हैं तो परचेज करने से पहले आप इंस्टॉलेशन का फिजिबिलिटी एक बार चेक कर लीजिए। अब यहाँ पर मैं एक इंपॉर्टेंट बात आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ कि मैं इस वीडियो में जितना टाइप का और जो भी softner का बात किया हूँ उन सारे का परचेज लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ताकि आप लोगों को इधर उधर खोजना नहीं पड़े। अब मेंटेनेंस भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, तो अगर मैं मेंटेनेंस के बारे में थोड़ा कुछ बता दूं तो ये वीडियो कंप्लीट हो जाएगी। Resin बेस्ड water softener जो होते हैं उनका मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत ही कम होते हैं, क्योंकि उसमें सिर्फ सॉल्ट ही आपको डालना पड़ता है और आप मान के चल सकते हैं कि महीना में आपको फिफ्टी रुपीज़ का खर्चा आएगा। अगर ऑटोमेटिक softner की मेंटेनेंस के बात करें तो आपको खर्चा लगभग सेम ही आएगा, लेकिन इन्वेस्टमेंट एट ए टाइम ज़्यादा होगा, क्योंकि उसमें सॉल्ट का क्वांटिटी आपको एट ए टाइम ज़्यादा डालना पड़ेगा। मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो का कंटेंट आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ में शेयर कर दीजिए। अगर मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, ताकि आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो फिर मिलते हैं एक और इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।